न कदाचित् जगत यस्मिंस्तत्त्वज्ञो हन्त खिद्यति यत् एकेन तेनेदं पूर्णं ब्रह्मांड मंडलम। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है ये अष्टावक्र गीता के सत्रहवें अध्याय का दूसरा श्लोक है जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, न कदाचित जगत यस्मिन्स, अर्थात नहीं कभी भी इस जगत में, तत्वज्ञो हंत खिद्यति, अर्थात अहो तत्वज्ञ खींचता है, यत एकेन तेनेदम, अर्थात क्योंकि उससे यहाँ एक है पूर्ण ब्रह्मांड मंडलम, अर्थात पूर्ण ब्रह्मांड मंडल। तो यहाँ पर अष्टावक्र जनक महाराज से कहते हैं कि इस जगत में जो तत्वज्ञ है वह कभी भी खींचता नहीं है, क्योंकि उससे यहाँ एक ही है पूर्ण ब्रह्मांड का मंडल। तो हमने पिछले श्लोक में यह ही समझा था, यदि आपने उस वीडियो को देखा हो, कि वहाँ पे अष्टावक्र जनक महाराज से कहते हैं कि जो ज्ञान का फल प्राप्त कर चुका है या जो योग अभ्यास का फल प्राप्त कर चुका है वह अपने इंद्रियों से स्वच्छंद हो जाता है, अर्थात इंद्रियां उसे प्रभावित नहीं करती, वह इस प्रपंच को देखकर उसमें कोई प्रतिक्रिया नहीं करता और वो एकाकी रमण करता है और तृप्त रहता है। उसको ऐसा नहीं लगता कि अरे मुझे ये करना चाहिए, मुझे वो करना चाहिए। तो उसी बात को जो है यहाँ पे पुनः वह दूसरे दृष्टिकोण से कह रहे हैं कि जो व्यक्ति तत्वज्ञ होता है वह जो है वह खिद्य नहीं होता है, वह जगत को देख करके उससे खींचता नहीं है या उससे खिद्य नहीं होता, उससे प्रभावित नहीं होता। उसको ऐसा नहीं लगता कि अरे ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, क्योंकि वह जो है इस ब्रह्मांड मंडल से एक हो चुका होता है। वह ये जानता है कि ये ब्रह्मांड मंडल जो है यह मेरा ही प्रक्षेपण है बाहर की ओर, मैं ही इसको अब बाहर की ओर प्रक्षेपित कर रहा हूँ। वो इस बात को समझता है, और क्योंकि वो इस बात को समझता है इसलिए वह जान लेता है कि ये सब कुछ जो भी मेरे आगे घट रहा है यह कुछ नहीं है, केवल एक मोहजाल है बस। ये कुछ इसमें कोई जो है, इसमें कोई ऐसी कोई स्वयं में कोई सत्ता नहीं है इसकी। ये इसको सत्ता जो है वो मुझसे प्राप्त हो रही है, मैं इसको सत्ता दे रहा हूँ, ना कि इसकी सत्ता इसमें इसके स्वयं से है। वो इस बात को समझता है। तो इस कारण से जो है वह जगत में खिद्य नहीं होता, क्योंकि वो ये जानता है कि यदि मैं इसमें प्रतिक्रिया करूँगा तो इस प्रतिक्रिया से जो है ये जगत मेरी प्रतिक्रिया के प्रति वो भी प्रतिक्रिया करेगा। तो जैसे मैं क्रिया करूँगा वो प्रतिक्रिया उसी के अनुसार जो है मेरे प्रति कर देगा। तो इस प्रकार से जो है वो जान जाता है कि ये तो चक्र चल रहा है और इस चक्र में जो है मैं फंसा हुआ हूँ बस, कि मैं कोई क्रिया करता हूँ तो ये प्रतिक्रिया कर देता है, उस प्रतिक्रिया के प्रति मैं जब कोई प्रतिक्रिया करता हूँ तो जगत पुनः प्रतिक्रिया कर देता है। तो ऐसे तो ये जो चक्र है चलता ही रहेगा और मैं बस यहीं इसी में चलता रहूँगा। जैसे आप ये सोचिए कि जैसे जब हमार हम कोई स्वप्न देखते हैं तो स्वप्न में जो जगत हम देखते हैं वह जगत जो है वो हमारे द्वारा ही प्रक्षेपित होता है ना, हमारे भीतर ही है, हमारे मन से ही जो है वो उत्पन्न हो रहा है, हमारे अंदर ही है वह। तो ठीक उसी प्रकार से ये जो जगत हम बाहर अपने अनुभव कर रहे हैं ये भी वास्तव में उसी प्रकार से है। केवल ये जो है ये ये थोड़ा स्थूल है। जो हमारे जो हमारा सब स्वप्न वाला जगत होता है वह सूक्ष्म है और ये स्थूल है। तो यदि हमारे स्वप्न में जो है हम कुछ घटना होते हुए देखते हैं तो वह वास्तव में हमारा स्वयं का एक प्रक्षेपण है ना, परंतु वह सूक्ष्म स्तर पर है। कैसे सूक्ष्म स्तर पर है कि हमारे जो जो हमारे संस्कार हैं, जो हमारे भाव हैं, जो हमारे भीतर हमने अपने कर्मों के द्वारा जो हमने अपने भीतर भाव संचित किए हुए हैं, उन भावों के प्रति ही जो है हमारे स्वप्न में हम वस्तुओं को या घटनाओं को देखते हैं। और ये जो है ये प्रतीकों के द्वारा हमारे सामने प्रकट हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमारा अहंकार है कोई, और हमारे अहंकार से जो है हम किसी एक प्रकार से प्रक्रिया करते हैं। मान लीजिए कि हम जो है बहुत बहुत हमारे भीतर जो है आप कह सकते हैं कि बहुत अधिक तृष्णा है मान लीजिए किसी चीज़ के प्रति, तो वो जो तृष्णा है वह एक व्यक्ति या एक किसी वस्तु के रूप में हमारे आगे प्रकट हो जाएगा। जैसे मान लीजिए कि आप में बहुत तृष्णा है तो वह जो तृष्णा है वह हो सकता है कि आप भूख के रूप में आपके भीतर प्रकट हो जाए, या मान लीजिए कि आपको समृद्धि चाहिए और समृद्धि की आप खोज कर रहे हैं, मान लीजिए आप धन की खोज कर रहे हैं तो धन जो है या वो जो समृद्धि है वो जो है भोजन के रूप में आपके स्वप्न में प्रकट हो जाएगा। तो ये जो हमारे भीतर के जो संस्कार हैं वह किसी किसी रूप में प्रकट हो जाते हैं हमारे स्वप्न में। तो जिस वो सूक्ष्म स्तर पर जो है हमारी भावनाएं सूक्ष्म स्तर पर जो है वहाँ प्रकट होती हैं। ठीक उसी प्रकार से वही भावना जो है वो स्थूल स्तर पर जो है इस जगत में भी प्रकट होती हैं कि जैसे आप के मन में कुछ संकल्प हैं जो कि ठीक नहीं है, तो यदि ठीक संकल्प नहीं है तो इस संसार में जो है विफलता के रूप में या क्या आप कह सकते हैं कि क्रोध के रूप में वह इस जगत में प्रकट हो जाते हैं, इसी जगत में भी हमारे लिए प्रकट हो जाते हैं। तो ये जो परिस्थितियां हैं वह वास्तव में हमारी इन कमियों को ठीक करने के लिए ही जो है हमारे आगे प्रकट होती हैं। तो ये बात है जो कि जो जो तत्वज्ञ होता है वह समझ जाता है कि कोई अच्छी परिस्थिति यदि उत्पन्न हुई है तो वह भी जो है मुझे ठीक करने के लिए उत्पन्न हुई है, कोई बुरी परिस्थिति यदि उत्पन्न हुई है तो वह भी वास्तव में मुझे ठीक करने के लिए उत्पन्न हुई है। और ये जब वो जान लेता है तो वह इस बात को समझ लेता है कि मुझे यदि अपने स्वरूप में स्थित होना है तो मुझे इन परिस्थितियों को ठीक प्रकार से इनके प्रति जो है क्रिया करनी होगी। तो वह फिर शांत मन से, शांत होकर के जो है वास्तव में क्रियाओं करता है, क्योंकि वह इस बात को समझ लेता है कि भाई यदि मैं यदि मैं अनुचित भावों को अपने भीतर उत्पन्न करूँगा तो उससे मेरा सुधार नहीं होगा, मैं ठीक नहीं हो पाऊँगा। और यदि मैं ठीक नहीं हो पाऊँगा तो ये परिस्थितियाँ मेरे लिए उत्पन्न होती रहेंगी, बैठती रहेंगी, उत्पन्न होती रहेंगी, बैठती रहेंगी। तो इसलिए जो है वह इस बात को समझ लेता है कि जो भी कुछ मुझे यहाँ करना है वह शांत भाव से करना है, वो खिद्य होकर के नहीं करना है मेरे को। तो इसलिए वह खिद्य होता नहीं है। और जैसे उसके ये भाव इस संसार में ठीक होते जाते हैं, उसके स्वप्न वाले जो स्वप्न जो होता है उसमें भी जो अवस्थाएं होती हैं वह ठीक होती चली जाती हैं। स्वप्न में उसको फिर भय नहीं लगता है। स्वप्न में जो राक्षस या जो दानव वो देखता है, मान लीजिए आप स्वप्न में जो है आप देख रहे हो कि आप पर जो है आपके पीछे कोई राक्षस पड़ा हुआ है, तो उस प्रकार का भाव जो भय का जो भाव होता है वह फिर स्वप्न में भी समाप्त हो जाता है। क्योंकि जो हमारे भय इस जगत में हम अनुभव कर रहे हैं वह ही भय जो हमारे स्वप्न में जो है राक्षसों के रूप में, भूत प्रेतों के रूप में प्रकट हो जाते हैं हमारे सामने। और जब व्यक्ति जो है खिद्य नहीं होता तो तब जो है ये सब शांत होता चला जाता है और शांत होता चला जाता है, शांत होता चला जाता है। तो वो इस बात को समझ जाता है कि ये जो ब्रह्मांड है, कमंडल है, ये जो मेरे आगे प्रकट हो रहा है, ये वास्तव में मुझे ठीक करने के लिए प्रकट हो रहा है। तो वह उसके साथ में जो है कोऑपरेट करने लगता है और खिद्य नहीं होता है और जान जाता है कि भाई मैं शांति से यदि इनका सामना करूँगा तो सब ठीक हो जाएगा। तो इस प्रकार की अवस्था एक तत्वज्ञ की हो जाती है। वो बात है जो कि यहाँ पर अष्टावक्र हैं जो कि कह रहे हैं। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।